जरूरी रहें कि अनुही केवला है, मैं तो चाहूंगा कि सब कोई एक से लेकर के पचास रेंक तक आई, ये भी साथ ही हो UR rank, कोई category rank ना, UR rank लाना है साथ ही हो, अब इसके लिए सबसे पहला point आपको revision daily करना होगा, ठीक है अनु, समझना अगर आपका सवाल है तो per day, day one से लेकर के सुनो, day one से लेकर के, day one से लेकर के आपको last class, last class तक आप लोगों को दोस्तों proper notes revise करना होगा, proper notes को revise करना होगा, हर एक सब्जेक्ट, अब सात दिन होता है, तो सात दिन में आप अपना एक alternate मना लो, कि मंगल और बुद को मैं केबल physics और मैत का करूंगा, मंगल बुद होगे, सोम बार और सनी बार को मैं इस चीज का revision करूंगा, पूरा day one से लेकर, यह हर दिन फॉलो ना चाहिए, कोई ऐसा दिन ना हो, जैस दिन आपको unfollow, जैस दिन आप सोचलो unfollow करने का मन करें कि नहीं, आ रात छोड़ो, तो समझ लेना कि आप बहुत नीचे गिरने वाले हो, ठीक है, आपको 50 रंग नहीं, आप 2000 रंग के अंदर में आने वाले हो, ठीक है, दूसरा बात, आपको properly जो classes है, class जो लिया जा रहा है, class, आप पे और यूटूब पे class हो रहा है, आप पलस यूटूब, इन दोनों जगा आप करो, ठीक है, इन दोनों जगा देखो, एप पे दोस्तों, आप थियोरी कर रहे हो, एप पे आप थियोरी कर रहे हो, और यूटूब से क्या होगा, questions मिलेगा, हाना, questions यहां से कराया जाता है, तो कही ने कही थियोरी पढ़ लिये, तो implement भी हो गया, implement मतलब परियोग हो गया, उसका, कि थियोरी आपने कितन पढ़ा थियोरी, उसका implement, उसका use, उसकी आप कितना यूज कर पारे हो, अपने थियोरी को, अगर नहीं यूज कर पारे हो, मतलब आपको concept याद नहीं है, कि कौन सा concept कब यूज करना है, तो याद करना बनता है, यानि थियोरी को फिर से यहां पे आ जाईएगा, ठीक है, त समझ जाओ, समझ जगा है, यानि कहने का मतलब ऐसे पीवाइक्यू को कम से कम तो 15-20 मिन डेली दिया करो, ठीक है, 15-20 मिन डेली अगर दो गए पीवाइक्यू, तो क्या होगा साती हो, कि उससे आपको एक पैटन समझ में आए, कि एक्जामिनेशन का पैटन क्या है, कि अगर में पया है, अगले साल भी टौपिक से सवाल आए, और कौन सा टौपिक से इस बार सवाल यां, तो अगर आप डेली वाइस में यही आगर आप सोचते होना, तो आपका ये पीवाइक्यू, आपका एक्जामनेशन का पैटन्या आपको समंझने में आजाएगा, और ये स्टार्ट करते हैं समझने का पूरा प्रयास करते हो तो आपको आने वाले आप सेमिश्टर का एक्जाम दो और भी बहुत सारी आपको एक्जाम देने लाइफ में तो उसमें भी यह चीजें होती है कितने भी बड़े से बड़े UPSC के टीचर देख लो वह भी करते पी वाई क्यू बनाना चाहिए क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है जिस दिन यह समझ में आ गया हर एक एक एक्जाम क्लियर है तो यह तीन चीजे हैं जो आपको करने चाहिए और प्रेक्टिस होई रहा है एक्ट्रा कोई किताब उताब है तो उसको भी बनाया करो पाच्वा नंबर चौथा नंबर आप बुक्स बनाया करो और दूसरी बात बुक्स मतलब उस चीज़ का आपके सी सिमीलर फिमिलर ऐक्जाम को भी बनाया करो जैसे कुछ बच्चे पैरा मेडिकल का अगर ग्जाम दे रहे हैं तो बहुत अच्छा बात है 10 को यह बीहार पारमेडिकल करो ओंग करो ना अब बिहार पारा मेडिकल का तो प्रॉपरली कर ही रहे हो इसलिए करने के लिए कर रहा हूं कि आपको क्वेस्टन की कमी नहीं होगी यूटूब पे भी लिमिटेड है साथी हो लेकिन जब आप अलग-अलग एक्जाम में जाओगे अपने अभी नहीं कि आप दे रहे हो मेडिकल का एक्जाम अब फिर आप कर करो बुक नहीं कौने नहींतरहिए कुसलेड करूब करने हो गरो सर्मेटन में दिगगा में हूं अभी में आप कहां मिलेंगे मैं अभी बाभू अप दिगगा में हो दिग्गा में क्या कर रहे हो बुक नहीं है खरीदो बुक नहीं अन्यों जी तो खरीदिये ठीक है प्रैक्टिस सेट कौन सा लूँ देखो अब यह चीज आप मेरे सो पूछते नहीं था बहुत इरीटेट हो जाते एक्शली मार्केट में कुछ है ही नहीं आप लोग के लिए सची बता रहा हो तो जो भी मिलता है उठालो और बना लो उसको फेक दो मेरा मानना है बनाओ उसको अगर उस किताब का आपको लाइफ में यूज है तो रखे रहो नहीं तो रद्दी के भाव में बेचो और जो पैसा आएगा उससे फिर नया किताब खरीदो फिर उसको बन मैं तो बाबु आज नहीं मिल पाऊंगा क्योंकि मैं आज लाइब्रेडी जा रहा हो अपना कुछ काम है लाइब्रेडी में तो आज तो नहीं मिल पाऊंगा क्योंकि मेरा भी बहुत दिन से क्लासेश वेगरा परेंडिंग पड़ा हुए है ना जैसा कि आप लोको बोलने क्लासेश बंध है तो मेरा पूरा रूटीन पूरा डिस्मैच होया हुए तो रूटीन को सेटल करना आज प्रपरली रूप से तो आस्तों नहीं हो पाएगा मैं मिल पाऊंगा किसी से ठीक है बकी अगर आगर आप पटना आते हो तो मैं दो तीन मिनट के लिए निकाल के आप से मिलो कॉलेज आया हो सर्जी ठीक है को आई टी के को आयो हो अधिन में जरूरी नहीं अन्यू है दिन में आक आपके के आप अपने पर सकते हैं उतना पढ़ लेना के रिवीजल का मतलब यह नहीं साथी हो कि मतलब बम एकिजी टोपी को पाच्पर रिड करना है जो भी नोट्स आपने बनाया या जो हम लोगे ने सेंड किया उस को एक में आपको प्रॉपर एक टार्गेट करना होगा कि इतने से मालने आज मैं है आज मैं मैं परसेंटेज को आज मैं किलियर करूंगा जो भी थियोरी का सेक्षन परसेंटेज के जो भी हम लोग थियोरी में पढ़ें टाइप वाइस उसको मैं पूरा क्लियर करूंगा ठीक है तो आज का टार्गेट यह रहा तो यह कंप्लीट करने के बाद फिर उठ जाएंगे अगले सब्सक्राइब यह कंप्लीट हो जाए टाइम ली तो फिर अगले सब्जेक्ट को दे दिखा हुआ है वह भी याद हो जाएगा ठीक है यह होता है डेली प्रैक्टिस करने का क्या करते हैं फल ठीक है तो आज के लिए तना ही मिलते हैं नेक्ट चलास में जय हिंद जय भारत